हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरी channel soft toys made in India में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ रेणुधर और आज आप लोगों के लिए लाई हूँ ये क्यूट सा प्यारा सा देखिए Caterpillar. बहुत ही प्यारा क्यूट सा हमारा Caterpillar बना है। इसका जो pattern है मेरी website पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से फ्री है, वहाँ से आप download करके इसका प्रिंट आउट निकाल के मेरी वीडियोस को फॉलो करके आप भी बना सकते हैं घर में बैठे इस तरह के प्यारे से soft toys. मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज का मेरा ये soft toy आपको कैसा लगा। और नीचे बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको पता चलता रहे कि मेरी तरफ से नई वीडियो डली है। और मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा औरों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं क्यूट सा हमारा आज का Caterpillar.
देखिए material में सबसे पहले आपको cutting pattern चाहिए। Cutting pattern आपको मेरी website से मिल जाएगा, W W W dot Renu's creative hub dot com, free है, वहाँ से download कीजिए। A4 size पे print निकाल के cutting करके use कीजिए। उसके अलावा फैब्रिक, फैब्रिक में ये सारा फेल्ट से बना रही हूँ। इसमें आप मल्टी कलर्स यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास कलर के फेल्ट हो वो आप सब यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ग्रीन, येलो, रेड, पिंक, फिरोजी, ब्लू, जो भी आपके पास हो, येलो। तो जैसे कि मैं इसका फेस वगैरह ग्रीन से बना रही हूँ, तो आप ये ग्रीन कलर मेरे को कोई चाहिए 15 सेंटीमीटर के करीब, और बाकी जितने भी कलर्स आप यूज़ करेंगे सब आपको 12-12 सेंटीमीटर चाहिए। तो कलर्स आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग लीजिए, जो भी आपके पास हो available. Pen, pencil, tailor chalk mark करने के लिए, सुई धागा सिलने के लिए, सीजर, कैंची कट करने के लिए और पॉलीफाइबर फाइबर वूल फिल करने के लिए कोई डेढ़ सौ दो सौ ग्राम के करीब। और इस तरह की ये प्लास्टिक की आईज़ है मेरे पास, ये भी अगर आपके पास इस तरह की हो तो इस तरह की लीजिए, नहीं तो आपके पास जो टेडी आईज़ है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा मुझे ये पतली वाली इलास्टिक चाहिए, देखिए ये पतली वाली इलास्टिक ये चाहिए मुझे इसमें थोड़ा सा। तो चलिए शुरू कर। देखिए सबसे पहले आपने कपड़े पे मार्किंग करनी है, कटिंग रख के। तो जैसे कोई भी कपड़ा लीजिए, जैसे मैं येलो कलर का ले रही हूँ, ये सीधा साइड है इसका, उल्टा साइड है, उल्टा साइड आप बिछाइए इस तरह से। और इस पे कोई भी कटिंग जो आपको येलो में काटनी है वो रखिए। जैसे कि ये इसकी लेग्स है, ये हमने काटने हैं, ये हमने 14 पीसेस काटने हैं और सा-, सात इस तरह से काटने हैं और सात इस तरह से काटने हैं। तो इसको सबसे पहले आप मार्क कीजिए, उसके बाद आप इसकी कटिंग कीजिए। देखिए अब सारे पीसेस की कटिंग हो चुकी है। अब सबसे पहले हम इसका फुट ज्वाइन करते हैं। तो फुट को आपने क्या करना है, दो दो पीसेस को आपस में रख के इस तरह से ज्वाइन करना है। जैसे ये सीधा सीधा पीस है, इस तरह से दो दो पीसेस जितने भी हैं, 7 फुट्स बनेंगे इसके, 14 पीसेस आपने काटे हैं। तो इसको यहाँ से पूरा इस तरह से सिल के और उसके बाद में इसको सीधा कर लीजिए। ये वाला पोर्शन ओपन छोड़ेंगे, यहाँ से सिलेंगे इसको और इसको सीधा करके बहुत थोड़ा सा हम इसको फिल करेंगे।
अब देखिए इसे सी, सी के मैंने सीधा कर दिया है। अब इसके थोड़ा सा हम जो फाइबर है वो इसका भरेंगे, बहुत थोड़ा सा हमने भरना है अंदर और नीचे की तरफ, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है इसको, बस थोड़ा सा जो नीचे की तरफ हम इसको छोड़ देंगे ताकि थोड़ा सा इसका वेट नीचे की तरफ हो जाए। देखिए बस इतना, बाकी सारा ये खाली है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसका फिल कर दिया है। तो इसी तरह से आपने सारे इसके लेग्स जितने भी हैं वो रेडी कर लेने हैं। देखिए अब सारे जो लेग्स हैं रेडी करके मैंने फिल करके सीधा करके इनको फिल कर दिया है। इनको अभी साइड पे रखते हैं। अब हम इसका फेस का पार्ट रेडी करते हैं। देखिए फेस के पार्ट के सबसे पहले तो हम ये लेते हैं, ये देखिए इसका वो जो ऊपर होता है हॉर्न कह लीजिए या एंटीना कह लीजिए, जो भी इसका ऊपर वो सींग जैसा होता है, उसको बनाने के लिए ये आपने दो पीसेस काटने हैं, एक इस तरह से और एक इस तरह से। तो दोनों पीसेस को काटने के बाद में आपने इसको इस तरह से फोल्ड कीजिए। ये सीधा साइड है इसका, ये उल्टा साइड है, तो इस तरह से फोल्ड करके और एक सीधी सिलाई यहाँ से लगा दीजिए। सीधी सिलाई लगाने के बाद में इसको सीधा कर लीजिए। अब सीधा करने के लिए जैसे आपको दिक्कत आएगी तो आपने क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा एक सुई में धागा डाल के इसको थोड़ा सा सिल दीजिए, उसके बाद यहाँ से डाल के सुई और खींच दीजिए तो ये सीधा हो जाता है। तो ये इस तरह से हो जाएगा, ये वाला बन जाएगा हमारा इसका जो सींग का मतलब एंटीना का जो खड़ा वो ऊपर वाला हिस्सा है। अब इसके ऊपर हमने एक और बनाना है, उसके लिए हमने देखिए ये एक येलो कलर का मैंने लिया है, एक इस तरह से सर्कल आपको कटिंग में मिल जाएगा। अब इसको हमने इस तरह से बनाना है पोटली जैसा, जैसे नोज़ वगैरह बनाते हैं। ये मैंने तीन इसलिए लिए क्योंकि नोज़ में भी हम यही चीज़ यूज़ कर रहे हैं, सेम सेम साइज़ भी है और सेम चीज़, इसीलिए मैंने दो तो बना लिए, एक मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से देखिए सुई में लिया और इस तरह से इसको आ, सिलाई करके उसके बाद में आपने इसके अंदर कॉटन भरना है। कॉटन भर के इसको खींच के इस तरह से आपने इसको ये राउंड सर्कल बना लेना है। मैंने मेरे कई सारे वीडियोस में आपने देखा होगा मैं नोज़ बनाने के लिए इस चीज़ को यूज़ किया है, तो ये बहुत इजी है, आप इस तरह से बना सकते हैं। देखिए अब ये बन गया है। इसमें हम थोड़ा सा जो है कॉटन लेके और इसको मैं इसके अंदर डाल के और इसको खींच लेंगे हम। इसको इसके अंदर आप फिट कर दीजिए और इसको थोड़ा सा धागा खींचते चले जाइए। इसको पूरी तरह से कॉटन को किसी भी चीज़ से आप पूरी तरह से अंदर कर दीजिए ताकि ये बिल्कुल इस तरह से राउंड पोटली के जैसे शेप में आए। देखिए इस तरह से कर लिया मैंने।
ये देखिए, अब इसको करने के बाद में मैं यहाँ पर या तो आप इसको सिल लीजिए, नहीं तो आप इसको यहाँ पर इस तरह से करके बांध भी सकते हैं। जैसे इस तर, ये ऐसे करके आप इसको बांध दीजिए। ये देखिए इस तरह से ये शेप आई है। इस तरह से इसको एक मैंने गांठ सी लगा दी है और दो तीन, ताकि ये टाइट सा हो जाए। अब देखिए आपने क्या करना है, जो इसका ये जो बाकी का हिस्सा है इसको थोड़ा सा आप इस तरह से कट कर दीजिए, थोड़ा इसका शेप में आ जाएगा ये। ये देखिए इस तरह से हमने बनाए हैं। दो तो मैं इस एंटीना में यूज़ करूंगी, एक मैं नोज़ में इसकी यूज़ करूंगी। अब देखिए ये दोनों को मैंने सीधा कर दिया है बना के। अब इनको आपने क्या करना है, देखिए इसमें फिक्स करना है यहाँ पर। तो आपने क्या करना है, कोई भी ग्लू गन है आपके पास या फेवी ये है आपके पास, क्या कहते हैं फेवी जो फैब्रिक ग्लू होता है, उससे आप में आपने इसको यहाँ पर डाल के इस तरह से इसको बंद कर दीजिए। इसके अंदर ये चला जाएगा और इसको ग्लू से आप इसका फिक्स कर दीजिए। ये देखिए इस तरह से ये बंद हो जाएगा ऐसे। इसको करने के बाद में देखिए मैंने, मेरे पास ये दो प्लास्टिक की वायर है, ये प्लास्टिक की जो तार है ये आपके पास अगर हो तो आप इसमें इसका यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो मार्केट में भी मिल जाता है एक स्टील की वायर, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास ये पड़े थे तो मैं इनको ही यूज़ कर रही हूँ। तो मैं इसके बाद में इसको चिपकाने के बाद में मैं इसके बीच में ये डाल दूँगी। इसमें मैं फाइबर नहीं डालूँगी, बस इसमें मैं यही डाल के और इसको इसके साथ में ही स्टिच कर दूंगी इस तरह से। तो दोनों में मैं इस तरह से डाल के और इस तरह से इसके जो एंटीना है ये मेरे रेडी हो जाएंगे। फेस बनाने के लिए देखिए जितनी भी ये फेस के पार्ट है, जैसे कि ये इसका फेस का पार्ट है, इसमें आप देख रहे हैं ये कट है, ये डार्ट्स हैं। तो इन जैसे आप जानते हैं डार्ट्स को आपस में सिलना होता है, तो इसको थोड़ा सा इस तरह से कीजिए और यहाँ पर सिलाई लगा दीजिए। इसको भी इस तरह से कीजिए, यहाँ सिलाई, और इसको भी इस तरह से करके आपस में सिल लीजिए। डार्ट्स से क्या होता है कि जब आप डार्ट्स से बनाते हैं तो थोड़ा सा ऐसे राउंड शेप में आ जाता है। जो भी चीज़ में आप डार्ट डालते हैं तो थोड़ी सी ऐसे उभार आ जाता है, राउंड शेप में आ जाता है। तो इसमें भी जितने ये डार्ट्स हैं इनको बंद कर दीजिए। इसी तरह से ये देखिए इसका फेस का नीचे का हिस्सा है, इसमें भी ये डार्ट्स हैं सारे, ये एक दो तीन चार और पाँच, ये पांच डार्ट्स हैं। इनको भी आपने आपस में इस तरह से सिल के आपस में और बंद कर देना है। जितने भी ये डार्ट्स हैं उनको आप सिल लीजिए।
इसी तरह से देखिए ये इसका लोअर नेक का पोर्शन है, इसमें भी ये डार्ट है बहुत बड़ा, तो इसको भी आप इस तरह से करके आपस में सिल लीजिए। तो इन फेसेस के जितने भी पार्ट्स में जहां पर भी डार्ट लिखा है उसको आपने आपस में इस तरह से करके जोड़ के और सिलाई लगा दीजिए। देखिए अब फेस के जितने भी डार्ट्स है सब हमने सिल दिए हैं। अब हमने क्या करना है, देखिए यहाँ पर लिख रखा है एफ, ये ए है, बी है और ये एफ है। तो इसमें भी आप देखिए यहाँ पर हमने लिख रखा है एफ, ए और बी। तो आपने क्या करना है, इसको यहाँ से लेकर ये एफ से एफ सेंटर ज्वाइन होएगा और ये चला जाएगा यहाँ तक और ये वाला चला जाएगा यहाँ तक। तो इसको यहाँ से आपने ज्वाइन करना है। तो जो ये वाला है देखिए इसको इस तरह से ज्वाइन करना है। ये एफ है, एफ से लेकर जो ये वाला पोर्शन है ये ए है, इधर तक ज्वाइन हो जाएगा और ये वाला पोर्शन इधर तक ज्वाइन हो जाएगा। तो ये इस तरह से करके आप पूरा राउंड में इसको पहले सिल लीजिए। ये देखिए अब ये वाला ज्वाइन हो गया, ये इस तरह से आया है, इस तरह से हो गया। अब इसको ऐसे ही रखते हैं। अब ये इसका देखिए बैक हेड है, इसको आपने क्या करना है, यहाँ वाला साइड आपने आपस में सिलना है, थोड़ा सा यहाँ छोड़ दीजिएगा नीचे, यहाँ से लेकर यहाँ पर सिल लीजिए। और इसके साथ में ही ये इसका नेक का पोर्शन है, इसको आपने यहाँ पर जो ये वाला पोर्शन है ये आपस में सिलना है, यानी कि ये जो दो पोर्शन है इनका जो ये चौड़ा वाला हिस्सा है इसको आप आपस में यहाँ पर सिलाई लगा दीजिए। ये बैक हेड भी हमने ज्वाइन कर दिया है आपस में और इसको थोड़ा सा मैंने नीचे छोड़ दिया है, मैंने पूरा नीचे तक ज्वाइन नहीं किया। इसको मैंने क्या किया, यहाँ से ज्वाइन करके इतना सा पोर्शन मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है, तो इतना सा यहाँ पर नीचे मैंने ओपन छोड़ दिया, बाकी मैंने ज्वाइन कर लिया। अब इसको अपने फेस के साथ में अटैच करना है, लेकिन उससे पहले हम इसके ये जो हॉर्न्स है, एंटीना है, ये लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर आ, निशान दे रखा है, ये एच लिख रखा है। एच का मतलब है ये जो हॉर्न आपने लगाना है एंटीना, वो वहां पर लगाना है। तो सबसे पहले इसको यहाँ पर रख के आप इस तरह से सिलाई लगा दीजिए। तो जैसे यहाँ पर भी देखिए मैंने निशान लगा दिया है, तो इसको सीधी तरफ, ये सीधा पोर्शन है और ये क्योंकि मैंने सीधे ही कर रखे हैं, इनको इस तरह से रख के पहले मैं यहाँ पर दोनों जगह इसको सिल लूंगी, इन दोनों को यहाँ पर रख के इस तरह से सीधे साइड पे, जो ये सीधा साइड है उस साइड पे। ये देखिए अब मैंने इसको दोनों जगह सिलाई लगा दी है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। अब ये जो बैक हेड है इसको आप रखेंगे, ये जो सेंटर वाला हिस्सा है देखिए यहाँ पर भी मैंने लिख रखा है एच और ये बी है और ये यहाँ पर ई है, ये जो ई आएगा इसका, तो आपने ये पूरे राउंड में इसको ज्वाइन कर लेना है। ये यहाँ ये जो सेंटर का पोर्शन है ये इस सेंटर वाले डार्ट से, जो ये ऊपर का डार्ट है, उसके बाद में आपने इसको यहाँ पर लीजिए इस तरह से राउंड पूरा, और ये पूरा यहाँ तक आ जाएगा आपका। ये देखिए इस तरह से पूरा राउंड यहाँ तक, और यहाँ से भी इसी तरह से पूरा राउंड यहाँ तक। तो इसको इस तरह से आप सिलाई लगा दीजिए पूरे को। देखिए अब हमने बैक हेड जोड़ दिया है। अब इसका हम नेक ज्वाइन करते हैं। अब इसका हेड तो ऑलरेडी कंप्लीट है, अब इसका हम नेक ज्वाइन करते हैं। अब नेक ज्वाइन करने के लिए देखिए सबसे पहले तो आपने ये आई से और जी आपस में सिलाई कर देनी है। जैसे ये सिल लिया है आपस में और ये इस तरह से ज्वाइन हो गया, ये देखिए। अब आपने ये वाला पोर्शन जो है, देखिए ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन आपने इस पूरे जो ये पूरा राउंड नीचे का आ रहा है ना, इसमें जोड़ना है। तो जैसे ये जो सेंटर का पोर्शन है, यहाँ पर ये लिख रखा है हमने, ये देखिए ये वाला पोर्शन है, ये जी है और ये ई है। ई के बाद में जो बैक साइड का हिस्सा आएगा वो डी तक आ जाएगा, पूरा डी तक, क्योंकि ये पूरा राउंड में है। तो ये इसका जी पोर्शन है, ये इसका ई पोर्शन है और ये जो बैक हेड का ये साइड वाला हिस्सा है ये डी पोर्शन है। तो आपने ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ज्वाइन करना है। तो ये सेंटर से लेंगे हम, जो ये सेंटर का जी पोर्शन है यहाँ से हम इसको ज्वाइन करेंगे, देखिए इस तरह से, और इसको पकड़ के पूरा ये देखिए यहाँ पर ई आ जाएगा, ये जो साइड का पोर्शन है ये ई है, यहाँ पर आ जाएगा। आप लोग भी जब मार्क करेंगे ना तो कपड़े पे भी साथ में साथ में जैसे मैंने लिख रखा है ए बी सी डी, आप लोग भी वैसे ही कपड़े पे भी मार्क कर देना, तो आपको इजी रहेगा देख ज्वाइन करते समय। तो उसके बाद में ये यहाँ तक डी तक आ जाएगा पूरा ये बैक हैंड। तो इसी तरह से दूसरा साइड भी सेंटर से लेकर पूरा राउंड, ये जो इसका नेक है ये आपने इसको ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए अब ये नेक भी जोड़ दिया है पूरा। अब हमने क्या करना है, इसमें नेक के बाद में ये बैक का हिस्सा है इसका, समझिए बैक नेक है, लोअर नेक है, ये भी ज्वाइन करना है साथ में। तो इसका सबसे पहले हमने ये डार्ट आपस में ज्वाइन कर दिया था इस तरह से करके, ये डार्ट है ये जोड़ दिया था। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है लेग्स, और ये के वन है, के और ये ओ है, यहाँ पर दोनों साइड में लेग्स लिख रखा है। तो इसी तरह से आप भी कपड़े पे भी मार्क कर लीजिएगा। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ निशान लगा दिया है। अब इसको हमने जो ये वाला पोर्शन है एच, ये जो ज्वाइन किया हमने, इसको अब इस नेक के जो सेंटर वाला पोर्शन है, मैंने वैसे नेक के इसमें लिख रखा है, ये देखिए यहाँ पर एच, क्योंकि जी वाला पोर्शन तो हमने ऊपर ज्वाइन कर लिया। अब ये नेक एच वाला पोर्शन है, इसको हमने यहाँ से ज्वाइन करना है। तो ये जो चीज है डार्ट, डार्ट को इस, इससे लीजिए और यहाँ से आपने यहाँ तक ये ज्वाइन कर लेना है पूरा, इस पोर्शन तक, के वन तक। लेकिन बीच में अब आपने यहाँ पर जहाँ पर मैंने लेग लिख रखा है ना, वहां पर आपने लेग इसका ज्वाइन करना है। तो लेग कैसे लिख, देखिए ये मैंने सीधा कर रखा है, इसमें थोड़ा सा फिल कर रखा है। इसको इसी, इसी आ, मतलब ऊपर की तरफ फेस करके आपने यहाँ पर लगाना है बीच में, और इसके साथ में ऐसे रख के आपने ये पूरा यहाँ तक ज्वाइन कर लेना है। तो सेम इस साइड से दूसरे साइड से भी आपने करना है। तो ये सेम यहाँ पर भी आप रखिए, जहाँ पर आपने निशान लगा रखा है वहाँ पर रखिए इस तरह से, और यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा ज्वाइन कर लीजिए। देखिए अब ये जोड़ दिया है मैंने, साथ में ये लेग्स भी जोड़ दिए हैं। तो अगर इसको सीधा करके हम देखें तो ये इस तरह से आया है, ये इसका फेस है यहाँ पर, और ये इस तरह से लेग्स आए हैं। अब इसमें हम बाकी जो इसका बॉडी का पार्ट्स है वो जोड़ते हैं। देखिए ये जो है बाकी जो बॉडी के पार्ट्स हैं वो मैंने इस तरह के स्क्वायर पीसेस काटे हैं। हाँ, यहाँ पर मैंने लिख रखा है लेग्स, तो आपने भी इसी तरह से कपड़े पे मार्क कर देना है लेग्स का। सबसे पहले आपने जितना लंबा ये बनाना है और जो जो कलर आपने करना है, सबसे पहले तो हम उसको आपस में जोड़ देंगे, उसके बाद फिर हम उसको फिर हेड के साथ में ज्वाइन करेंगे। तो जैसे देखिए कुछ भी जो कलर आपने लिए हैं, जैसे पहले फ्रंट साइड और बैक साइड दो दो पीसेस काटे हैं, तो जैसे ये काटा है रेड, उसके बाद में जैसे ये मान लीजिए ये वाला कलर लगाएंगे, तो कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से ले लीजिए, और उसके बाद ये लगाइए, इस तरह से आप मिक्स करके ये लगाते जाइए। अब आ, आ, लगाना कैसे है वो मैं आपको बता दूं कि देखिए जैसे आ, ये ध्यान में रखिए कि हर जगह पे आपने पहले ये निशान लगा देना है लेग्स का। उससे क्या होगा कि उससे क्या होगा लेग्स आगे पीछे नहीं होंगे, एग्जैक्टली उसी जगह पे आएंगे। जैसे ये देखिए मैंने निशान लगा दिया है लेग्स का। अब इसको और इसको आपस में पहले ज्वाइन करेंगे हम, जो पूरी बॉडी का हिस्सा है ना उसको हम बनाएंगे। अब इस दोनों पीसेस को आप इस तरह से यहाँ सिलाई लगा दीजिए। अब सिलाई लगाने के साथ में ही जो हमने ये इलास्टिक है, देखिए जितना भी ये पोर्शन है, जितना भी है ये, इससे मैंने थोड़ा सा छोटा साइज का ये इलास्टिक कट किया है। ये देखिए यहाँ से अगर आप इसको नापेंगे, ये देखिए यहाँ से नापेंगे तो मैंने इसको यहाँ तक किया है, इतना पोर्शन थोड़ा सा मैंने छोड़ दिया है, बस ज़्यादा भी नहीं खिंचाव चाहिए मेरे को, बहुत थोड़ा सा चाहिए, तो थोड़ा सा मैंने इसको लिया है। तो जब मैं इन दोनों पीसेस को इस तरह से ज्वाइन करूँगी तो साथ में ही इसको भी ऊपर रख के ऐसे खींच के पूरा यहाँ तक ज्वाइन कर लूँगी। उसके बाद जैसे दूसरा पीस हम ज्वाइन करेंगे, मान लीजिए इसको और इसको, जब इस इसको इसको ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर भी एक और पीस इस तरह से लगा देंगे ऐसे करके। तो इसी तरह से आप दोनों पीसेस पहले ज्वाइन कर लीजिए।
देखिए अब सारे पीसेस मैंने जोड़ दिए हैं। आ, कलर आप अपने हिसाब से जोड़ दीजिए और साथ साथ में मैंने ये भी जोड़ दिया है। लास्ट का जो इसका पीस है वो इस तरह का है, ये देखिए इस तरह का है, ये लास्ट वाला पीस रहेगा। तो जितने भी आप बीच में ये स्क्वायर्स जो जोड़ेंगे डब्बे, उसके बाद में आपने लास्ट वाला पीस आपने इस तरह का ये वाला जोड़ना है। अब आपने क्या करना है, इन दोनों पीसेस को, जैसे कि आप देख रहे हैं दो पीसेस हमारे रेडी हो गए हैं। अब इन दोनों पीसेस को आपस में जोड़ना है इस तरह से। तो इसको इस तरह से रखेंगे आप, देखिए, तो यहाँ से आप सिलाई लगाएंगे, यहाँ से इस तरह से पूरी राउंड में, लेकिन साथ साथ में हम इसके लेग्स भी ज्वाइन करते जाएंगे। तो लेग्स की पोजीशन रहेगी, ये वाला पोर्शन आपका फ्रंट साइड पे रहेगा, क्योंकि ये फ्रंट साइड है, ये इसका बैक साइड है। तो आपने साथ साथ में ये भी जोड़ने शुरू करने हैं। तो इनको इस तरह से रखना आपने, देखिए जहाँ निशान लगा रखा है वहीं पर आप इसको ज्वाइन कीजिएगा। एक इस तरह से रखेंगे और एक इस तरह से, तो ये हर जगह आपके इसी तरह से ज्वाइन होते चले जाएंगे। साथ साथ में ये भी ज्वाइन होंगे और साथ में देखिए इस तरह से रखना है आपने, ऐसे करके, और उसके ऊपर इसको रखेंगे हम ऐसे, और पूरी यहाँ से यहाँ ऐसे राउंड करके पूरा आपने सिलाई लगा देना है इसका। तो इसको आपने पूरा ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए अब ये ज्वाइन कर दिया है। लेग्स भी सब जगह जितने भी कलर्स मैंने लगाए हैं सब जगह मैंने दोनों साइड से साथ में लेग्स भी ज्वाइन करके ऊपर से ये कवर, और जो ये लास्ट का है इसको पूरा राउंड में सिल दिया है। देखिए जो लास्ट का पीस है इसको फिर इस तरह से पूरा राउंड में सिल के तो ये रेडी हो गया है। अब इसको पहले सीधा कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम इसका हेड जोड़ेंगे उसके बाद इसको सीधा करना थोड़ा मुश्किल होगा, तो हम पहले ही इसको सीधा कर लेंगे, उसके बाद हम हेड और इसको ज्वाइन करेंगे। तो एक तरफ से ज्वाइन करेंगे जो ऊपर का हिस्सा है, नीचे की तरफ से हम ओपन रखेंगे जहाँ से हम इसको फिल करेंगे। देखिए इसको सीधा कर दिया है। अब इसका हम हेड ज्वाइन करेंगे। तो हेड के लिए जैसे ये वाला पोर्शन ले लीजिए आप, जो बैक का पोर्शन है इसका, ये वाला इसका बैक का पोर्शन है, जहाँ पर ये बैक हेड है वहां पर ये बैक का पोर्शन। तो यहाँ जो सेंटर की सिलाई है इससे हम इसको ज्वाइन करेंगे। तो इसको मैं इस तरह से पकड़ूंगी और इसको इस तरह से, यहाँ पर मैंने देखिए इस वाले पीस में भी मैंने एक सेंटर का मार्क लगा दिया है। तो आप इसको पहले इस तरह से ज्वाइन करके एक सेंटर का निशान लगा दीजिए। तो मैंने यहाँ पर ये देखिए सेंटर निशान लगाया है और उसके बाद में ये वाली सिलाई यहाँ तक ज्वाइन करेंगे और ये वाली सिलाई यहाँ तक ज्वाइन करेंगे। तो ये वाला पोर्शन हम ओपन छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ से हम इसको फिल करेंगे और फिल करने के बाद हम इसको ये वाला पोर्शन सुई से जोड़ेंगे।
देखिए ऊपर का हिस्सा जोड़ दिया है मैंने, ये मैंने मशीन से ही सिलाई लगा दी है तो ये जुड़ गया है और यहाँ पर मैंने इसको ओपन छोड़ा है। अब हम इसको फिल करेंगे नीचे की तरफ भी और ये हेड भी इसका पूरा फिल करने के बाद में हम इसका ये ओपन पोर्शन पहले बंद कर देंगे। देखिए अब इसका नीचे का बंद कर दिया है, अब ये पूरा तैयार हो गया। अब इसकी आईज नोज लगाते हैं और इसका माउथ बनाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसकी फिनिशिंग करते हैं। देखिए बड़ी वाली सुई ली है, डबल स्ट्रैंड का धागा डाला है डबल। तो जो ये इसका जो नीचे लोअर नेक था, ये इसका जो ये बीच में एक डाट थी, डाट के पास में से मैं निकाल रही हूँ सुई, देखिए इधर से, और एक इस जगह पे जहाँ पर हमने आईज बनानी है उसके थोड़ा सा नीचे हम सुई निकाल देते हैं और इसी के सीध में देखिए यहाँ से थोड़ा सा जो जहाँ पर दूसरी आईज हम बनाएंगे और नीचे इसी के पास में मैं वापस निकाल रही। इसको थोड़ा खींच के हम बंद करेंगे, थोड़ा सा इसकी शेप इस तरह से की आएगी उसके लिए। इसको यहाँ से टाइटली गांठ करके और इसको यहाँ से बांध के और आप इसका जो धागा है वो पीछे से निकाल दीजिए। इसको भी मैं पिरो के और दूसरे साइड से निकाल दूंगी।
अब इसका थोड़ा सा मुंह बना देते हैं। यहाँ पर हमने इसकी नोज़ लगानी है जो मैंने आपको ऑलरेडी दिखाई है बना के, तो इसको यहाँ पर मैं चिपका दूंगी। तो मैं यहीं से ये धागा डालूंगी क्योंकि ऊपर से ये नोज़ आएगा तो ये एरिया बंद हो जाएगा। तो यहाँ से जो गांठ है ये मैं यहाँ से निकालूंगी, थोड़ा इसी के सेंटर में मैं नीचे निकाल रही हूँ। देखिए धागा ब्लैक थ्रेड डाला है ये इस तरह से, और आपको इस तरह से वी में इसका मुंह बनाना है। ये देखिए यहाँ से, और बिल्कुल सामने निकाल दीजिए जहाँ पर, जहाँ तक आपको लग रहा है कि यहाँ तक, नहीं तो आप पहले निशान बना दीजिए उसके बाद आप कीजिए, वो भी ठीक है, जैसे भी आपको लगे। ये देखिए इस तरह से इसका ये मुंह बनेगा। इस तरह से करके मैंने इसका ये मुंह बना दिया। अब इसके आईज नोज रहते हैं, अब वो हम लगा देते हैं, वो चिपका देंगे हम। तो आप फैब्रिक ग्लू है या, अ, हॉट ग्लू गन है उससे चिपका सकते हैं। यहाँ पर अभी नोज लगनी है तो ये वाला पोर्शन वैसे ही बंद हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा फाइनली क्यूट सा Caterpillar बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही प्यारा क्यूट सा बना है। अब आप भी बनाइए मेरी वीडियोस को देखकर, और मेरी वीडियोस को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिएगा और औरों के साथ। Thank you for watching.